तो हम पिछले कुछ वीडियोस में बात कर चुके हैं 5 चक्रों की: मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्धि चक्र। हमने जाना इनकी क्या क्या संभावनाएं हैं और क्या क्या शक्ति होती है। जब ये चक्र एक साधक के अंदर एक्टिवेट होते हैं तो उसमें क्या क्या परिवर्तन होते हैं। अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखी तो पहले जाकर वो वीडियोस देख लो, तब इस वीडियो का सार समझ में आएगा। एनीवे, आज हम बात करेंगे आज्ञा चक्र और सहस्रहार चक्र की। इन दोनों चक्र की क्या संभावनाएं तथा क्या शक्तियां होती हैं। तो छठा चक्र यानी आपकी 3rd eye, आज्ञा चक्र, जब ये एक्टिवेट होता है तो आपका मैं खत्म हो जाता है, केवल चित्त रह जाता है। यहां आकर आप जान जाते हैं कि आत्मा एक है, मैं तुम हूं, तुम ही मैं हूं, ये समग्र संसार सब में ही मैं हूं। इनफैक्ट मैं होने का बोध भी खत्म हो जाता है। यहां आकर आप भौतिक संसार और भौतिक शरीर यानी भौतिकता से मुक्त हो जाते हो। छठा शरीर यानी छठा चक्र, यह आपकी कॉस्मिक बॉडी होती है। यहां पहुंचने के बाद साधक जान पाता है, अहम ब्रह्मास्मि, ब्रह्म हो गया मैं, मैं ही ब्रह्म हूं। आज्ञा चक्र पर आप सब जान लेते हैं, जिसकी खोज थी आपको उसका बोध हो जाता है। अब खोजने को कुछ नहीं बचता, अब आप सारे रहस्य जान जाते हैं। ये यूनिवर्स, ये परमात्मा, सब, ये सब कुछ आपको अपने भीतर ही दिखने लगता है। इनफैक्ट आप यह जान पाते हैं कि यही मैं हूं। यह वैसा ही है जैसे आपने अंतिम सत्य पा लिया हो। आज्ञा चक्र पर पहुंचने के बाद साधक को बहुत ज्यादा खतरे होते हैं कि वो यहीं रुक जाए, अपनी यात्रा को पूर्ण विराम दे दे, क्योंकि अब तो कुछ जानने को बचा ही नहीं। और परम ज्ञानी भी कहते हैं कि इसे पार करना अत्यंत कठिन है, क्योंकि जब आप परम ज्ञान को उपलब्ध हो जाते हैं, इसके बाद जानने को कुछ बचता ही नहीं है। तो ये भ्रम आपकी आखिरी बाधा है। लेकिन अभी भी कुछ ऐसा है जो जानने को बचा है, जो है सातवां शरीर या कहें सातवां चक्र, सहस्रहार चक्र। और इस सातवें चक्र के बारे में कोई कुछ नहीं बता सकता। एक परम ज्ञानी आपके आज्ञा चक्र, आपकी 3rd eye यहां तक खींच तान के कह सकता है, शब्दों में लाने का प्रयास कर सकता है, लेकिन याद रखना यह भी केवल प्रयास होगा। छठे चक्र तक की संभावनाओं को शब्दों में लाना बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी यह संभव है। तो आपकी कॉस्मिक बॉडी यानी आज्ञा चक्र, अगर आपको सत्य की प्यास है, ब्रह्म को जानना चाहते हैं, तो ऐसे में एक साधक अपने 3rd eye पर ध्यान करता है और इस 3rd eye से आप कॉस्मिक को देखना शुरू कर देते हो। साधक वो अनंत विस्तार को देख पाता है जो आप अपनी इन भौतिक आंखों से नहीं देख सकते। वो आपको सब कुछ साफ साफ दिखाई देने लगता है।
बोधपूर्वक आप जान पाते हो ब्रह्मांड के वो सभी रहस्य, अपना होना क्या है, इस ब्रह्मांड का होना क्या है। अब आप अस्तित्व को जान लेते हो, लेकिन ये अधूरा है। अभी ऐसा भी कुछ है जो कुछ नहीं है, नथिंगनेस। ये आखिरी पड़ाव, सहस्रहार चक्र, जहां आप होने से ना होने में प्रवेश पाते हो, जानने से न जानने में उतरते हो। आपको यह जानना भी जरूरी है कि आखिर ये ना होना क्या है, what is nothingness. ये सातवां शरीर, ये निर्वाण की अवस्था है, यही परम मृत्यु है। और यह परम मृत्यु, यह परम अवस्था, सहस्रहार चक्र का कमल खिलना करोड़ों साधकों में से किसी एक को ही घट पाता है और वह शून्य में उतर जाता है। यहां सब कुछ जानने के बाद, सभी अनुभव होने के बाद, यहां पहुंचकर सब कुछ खत्म हो जाता है। इसे कह पाना अति कठिन है, इसे कोई नहीं कह सकता। इस परम अवस्था को कोई शास्त्र, कोई ग्रंथ या कोई ज्ञानी कभी कुछ नहीं कह पाया, और जितना कहा वह केवल इशारा ही है, बस आज्ञा चक्र तक ही है। उसके परे की घटना को कोई नहीं कह सकता। आपके चौथे और पांचवें चक्र तक यहां पर आपके शरीर के और आपके भीतरी अनुभव होते हैं। हाँ, ये भीतरी घटनाएं होती हैं, इन्हें कहा जा सकता है क्योंकि यह सब कुछ आपके शरीर से संबंध है। इसके बाद की घटना, छठे चक्र की घटना या उसके परे, यह आपके शरीर और आपके मन से संबंधित नहीं है। यह आपके भीतरी घटना भी नहीं है। ये परम घटनाएं हैं जो ना इस शरीर रूपी यंत्र से कही जा सकती हैं और ना ही समझाई जा सकती हैं। इसमें केवल हुआ जा सकता है। हम केवल उतना ही कह सकते हैं जितना हमारे शरीर का बोध है, या उससे आगे बढ़ें तो हमारे भीतरी मन का बोध, सबकॉन्शियस माइंड का बोध, हम यह सब कुछ कह सकते हैं। लेकिन वहां क्या जहां आपका शरीर का बोध खत्म हो जाता है, आपके मन की भीतरी अवस्था का बोध खत्म हो जाता है और कुछ अलग ही घटता है, कुछ परम, उसे कैसे कहोगे? शून्य को कैसे बताओगे? एक बूंद ही सागर है, और जब वो बूंद सागर में मिल जाती है तो वो कैसे बताएगी और किसे बताएगी कि वो क्या है और क्या थी। आपको इन सातों चक्र में से शुरुआती जो 5 चक्र हैं उनकी प्राकृतिक संभावनाएं जो हैं, आपको उनकी अप्राकृतिक संभावनाओं को खोजना है। आप ध्यान में क्या करते हैं, आखिर वो क्या जानना चाहते हैं जिसे आप सत्य कहते हैं। 5 चक्रों तक केवल आपको इसका विपरीत खोजना है जो प्रकृति ने आपको दिया है। सेक्स में आपको ब्रह्मचर्य खोजना है, सुख दुख का विपरीत आपको आनंद खोजना है, घृणा में से क्षमा खोजनी है।
और उसके बाद पांचवें चक्र के बाद द्वंद्व खत्म हो जाता है। अब तो अगर आपकी प्यास गहरी है, आप रुकना नहीं चाहते, तो स्वयं परमात्मा ही आपको रास्ता दिखाता जाएगा। अब एक बात याद रखना, कुंडलिनी जागरण या चक्रों का एक्टिवेट होना यह शब्दों से संभव नहीं है। आप इस परम ज्ञान को शब्दों द्वारा जान सकते हैं तथा इसे मान सकते हैं। आप इसे कितने ही गहरे में मान लें या कैसे भी करके जान लें, यह घटना नहीं घटेगी, क्योंकि शब्द झूठे होते हैं, अनुभव ही सत्य होता है। आप सातों चक्र की जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं और इसे समझा भी सकते हैं। आपको ऐसा भी लग सकता है कि आपको सातों चक्र का ज्ञान हो गया है, क्योंकि आप वो कुंडलिनी की सभी छोटी बातें जान चुके हैं कि किस चक्र के खुलने पर क्या होता है, भीतरी घटनाएं किस प्रकार घटती हैं, क्या क्या बदलाव आते हैं। लेकिन यह ज्ञान नहीं है। यह बिल्कुल वैसे ही है जैसे कोई स्त्री किसी बच्चे को गोद ले ले और वो कहे कि मैं मां बन गई हूं। मां बनना एक अनुभव है। जब एक स्त्री गर्भ धारण करती है, 9 महीने तक अपने बच्चे को पेट में ढोती है, वो पीड़ा भोगती है, वो खाने का ना पचना, उल्टियां होना, मन खराब होना, शारीरिक परिवर्तन होना तथा बौद्धिक तल पर बहुत सारे परिवर्तन होना, 9 महीने की वो पीड़ा और तथा जन्म देते समय वो प्रसव पीड़ा, वो असहनीय दर्द, यह सब कुछ झेलने के बाद जब बच्चा जन्म लेता है, उसके बाद भी उसकी चिंता करना, उसकी देखरेख करना, उस बच्चे द्वारा दिए गए कष्ट को झेलना, ये सभी अनुभव मिलकर एक स्त्री को मां बनाता है। मां कभी ऐसे नहीं बना जा सकता कि आपने बच्चा गोद ले लिया और आप मां का अनुभव कर पाएं। नहीं, यह संभव नहीं है। बेशक बच्चे को ना पता लगे कि मुझे गोद लिया गया है, मैं अपनी मां के गर्भ से पैदा नहीं हुआ, लेकिन वो मां जानती है कि मैंने इस बच्चे को जन्म नहीं दिया। आप इसे कैसे भुला पाएंगे? पृथ्वी पर एक नए जीवन को जन्म देना यह इतना सरल नहीं है। इसके लिए पूरी प्रकृति काम करती है। एक महिला क्या क्या झेलती है, क्या आप इसे शब्दों में कह पाएंगे? इसे तो वो महिला भी नहीं कह सकती जिसने ये सब कुछ झेला है। एक आत्मा को इस पृथ्वी पर लाने में एक स्त्री का बहुत बड़ा बलिदान होता है, तब जाकर एक जीवन खिलखिलाता है। ठीक उसी प्रकार परम ज्ञान को प्राप्त करना है, एक दूसरे ही जीवन में प्रवेश करना है, तो भला क्या यह बिना बलिदान के संभव है? नहीं। आपको ज्ञान प्राप्ति के लिए भी, बुद्धत्व की वो अवस्था पाने के लिए बहुत बलिदान देने होते हैं। परम सत्य इतनी आसानी से नहीं मिलता। केवल YouTube पर वीडियोस देखने से आप बुद्धत्व को उपलब्ध नहीं हो सकते। आप अपनी कुंडलिनी को जागृत नहीं कर सकते।
यहां केवल आपको जानकारी मिलती है, कुछ देर की खुशी मिलती है। आपको लग सकता है कि आप दुखों से मुक्त हो गए हैं, लेकिन यह टेम्परेरी सॉल्यूशन है। हाँ, यहां से आपको मार्ग मिल सकता है, लेकिन उस मार्ग पर आपको स्वयं ही चलना होगा। आपको स्वयं ही गर्भ धारण करना होगा। उस परम सत्य को, उस प्रबुद्ध को अपने गर्भ में पालना होगा। वो पीड़ा महसूस करनी होगी, तब जाकर कहीं आप उस सत्य को जन्म दे पाएंगे। तो दोस्तों, 7 चक्रों या कहें कुंडलिनी जागरण पर यह मेरा आखिरी वीडियो था। आपके जो भी सवाल हो कुंडलिनी से रिलेटेड, 7 चक्रों से रिलेटेड, वो आप मुझसे कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हो। कुंडलिनी का ये Q&A video बहुत जल्द अपलोड कर दिया जाएगा और हो सकता है ये वीडियो मैं अपने दूसरे चैनल आंसर वर्ल्ड पर अपलोड करूं या Question World पर भी, अभी कुछ भी फिक्स नहीं है। बाकी अगर आपने मेरा वो वाला चैनल आंसर वर्ल्ड सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर उसे भी सब्सक्राइब कर लो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर आपको भविष्य में आपके इंटरेस्टिंग सवालों पर वीडियोस मिलती रहेंगी।